आजाद भारत का सबसे बड़ा घोटाला मोदी ने चंदा लेकर उद्योग पतियों को धंदा दिया और जाच एजिंसियों ने डराया बीजेपी ने चंदा पाया मोदी की वज़े से आज देश की जनता शर्मिंदा है और हो भी क्यों ना आजाद भारत का सबसे बड़ा स्कैम जो सामने आया है जी हाँ इलेक्टोरल बॉंड स्कैम ये घोटाला देश में मोदी और भाजपा की धर्ष्ट, कलंकित, लूटो और लूटने दो की नीती का परदापाश कर रहा है इलेक्टोरल बॉंड में दान देने वाली कई ऐसी कमपनिया हैं जिन्होंने पहले चंदा दिया और बाद में उन्हें भाजपा सरकार से करोड़ों रुपए के प्रोजेक्ट मिले मेगा इंजिनरिंग अपरिल 2023 में 140 करोड रुपए के इलेक्टोरल बॉंड लेती है और ठीक एक महीने के बाद उन्हें 14400 करोड रुपए का ठाने बुरिवली ट्विन टैनल प्रोजेक्ट मिलता है जिंदल स्टील एंड पावर ने साथ अक्टुबर 2022 को इलेक्टोरल बॉंड में 25 करोड रुपए दिये और सिर्फ तीन दिन बाद वो गारे पालमा को इलाखदान हासिल करने में कामियाब हो गया APCO Infra 10 जनवरी 2022 को इलेक्टोरल बॉंड लेती है और 24 जनवरी 2022 को उसे 9,000 करोड का वर्सोवा सिलिंग टेंडर मिल जाता है मोदी के फिस्टा चार की दास्तान यहीं नहीं रुकती इलेक्टोरल बॉंड लेने वाले टॉप 30 कंपनियों में से 14 ऐसी कंपनिया हैं जिन पर ED, CBI और IT ने छापे मारी की इन में सबसे बड़ा नाम और सबसे ज्यादा रकम फ्यूचर गेमिंग एंड होटेल्स का है जिसने 1368 करोड रुपे का चंदा दिया कैसे दिया ये भी हम आपको बताते हैं 2 अपरल 2022 को ED ने फ्यूचर गेमिंग पर छापा मारा और ठीक पांच दिन बाद यानि कि 7 अपरल को फ्यूचर गेमिंग इलेक्टोरल बॉंड में 100 करोड रुपे का दान करती है दूसरी बार इस कंपनी पर अक्टुबर 2023 में आईटी की रेड होती है और इसी महीने 65 करोड रुपे का दान ये कंपनी इलेक्टोरल बॉंड के रूट में करती है यहीं नहीं इस कंपनी के मालक लॉटरी किंग के बेटे चार्ल्स जोस मार्टिन ने बीजेपी भी जॉइन की जाँच अजिंसियों की छापे मारी में अगला नाम शिर्डी साइं इलेक्टिकल्स का आता है इंकम टेक्स ने दिसंबर 2023 में इस कंपनी पर छापा मारा और अगले ही महीने जनवरी 2024 में ये 40 करूर रुपए के इलेक्टरल बांड खरीगती है ऐसे ही हेटेरो, फार्मा और येशोदा अस्पताल पर भी पहले चापे मारी हुई फिर इनों ने इलेक्टरल बांड के माध्धम से चंदा दिया इस चुरावी चंदे का फैटर्न ये बताता है के एक हाथ दो और एक हाथ लो जैसे केंग सरकार द्वारा 3 मार्च 2021 को राधिकापूर पश्यम प्राइवेट कोईला खदान वेदानता को दिये जाने के तुरंत बाद वेदानता एपरल 2021 में 25 करोल रुपए के इलेक्टरल बांड खरीदती है इसमें कई ऐसी संदिक्द कंपनियां भी हैं जिन्होंने अपनी कुल पूझी से अधिक बीजेपी को चंदा दिया जैसे Quick Supply Chain Limited एक ऐसी कंपनी है जिसकी पूरी शेयर पूझी MOCA फाइलिंग के अधिसार सिर्फ 130 करोड रुपए है और इसने 410 करोड रुपए के इलेक्टरल बांड खरीदे है ED की चापे मारी उसके बाद कंपनियों का इलेक्टरल बांड खरीदना इलेक्टरल बांड खरीदने वाली कंपनी को हजारों करोड के सरकारी प्रोजेक्ट मिलना और संदिक्द कंपनियों द्वारा चंदा दिया जाना ये तमाम सबूत है जो मोदी के फ्रस्टा चार की पूल खोलते है साफ है मोदी ने आजाद भारत का सबसे बड़ा घोटाला किया है जनता मोदी को सत्ता से बाहर कर इस फ्रस्टा चार का जवाब देगी